मंगलवार दोपहर मध्यप्रदेश की राजनीति में देवास जिला योजना समिति की बैठक में प्रदेश के खेल मंत्री JITU PATWARI और देवास से भाजपा सांसद महेंद्र सोलंकी के बीच जमकर बहस हो गई। बहस के दौरान मंत्री पटवारी ने सांसद से कहा कि नियमों के तहत मैं आपको उठाकर इस बैठक से बाहर कर सकता हूं। देवास जिले के कलेक्टर कार्यालय के सभा कक्ष में जिला योजना समिति की बैठक का आयोजन किया गया था। बैठक में देवास जिले के प्रभारी मंत्री JITU PATWARI और भाजपा सांसद महेंद्र सोलंकी के साथ साथ जिले के कलेक्टर, एस पी, जिला पंचायत सी ई ओ व प्रशासन के अन्य अधिकारियों भी मौजूद थे। इसी दौरान बैठक में किसी बात को लेकर मंत्री पटवारी और सांसद सोलंकी के मध्य बहस हो गई। बहस के दौरान प्रभारी मंत्री पटवारी ने सांसद महेंद्र सोलंकी को बैठक से बाहर निकालने की धमकी तक दे दी है। हालांकि अधिकारियों की समझाइश के बाद दोनों शांत हुए और बैठक प्रारंभ हुई, लेकिन बैठक समाप्त होने के बाद एक बार फिर पटवारी और सोलंकी में बहस हो गई। बहस की जानकारी लगते ही कुछ कांग्रेसी कलेक्टर कार्यालय पहुंच गए और भाजपा सांसद महेंद्र सोलंकी और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के खिलाफ नारेबाजी करने लगे। हंगामा होता देख मंत्री पटवारी और सांसद महेंद्र सिंह सोलंकी वहां से निकल गए। इससे पहले भी जियोस की बैठक में मंत्री पटवारी और सांसद महेंद्र सोलंकी के बीच नोकझोंक हो चुकी है।
अगर हमारी समझ इतनी कम है, सांसद बनना मोदी जी की लहर में बन गए, पर अपना व्यक्तित्व बनाना आप ही का वन मिनट मेरा जरा जरा सुन लो, जरा सुन लो।
देखिए कौन किसकी लहर में बन गया है आप मत कहना है। ये प्रमाण पत्र आपको देने की आवश्यकता नहीं है। जनता ने मुझे चुना और जनता का प्रतिनिधि हूं मैं।
ये ये तरीका ये तरीका इनको जरा सामान्य ज्ञान आप पार्टी में सिखाएं तो ज्यादा अच्छा होगा कि ये
आपको सिखाएं सामान्य ज्ञान आपके, सुनो
अपन इस लेवल पे
ऐसे ही होगा।
हमें बस सिखाओ सामान्य
नहीं जाते हुए
नहीं नहीं
ज्ञान,
दो मिनट
इनको
बातें बंद करें,
हमें मालूम है सामान्य ज्ञान क्या होता है।
इस
सब बातें अपन करें, दूसरा चालू करें, बंद करें।
अपन अपना काम की
सांसद जी
आप
बातें
ये समझा,
बताएंगे हमें सामान्य ज्ञान, आप बताएंगे हमें सामान्य
चिल्ला के ऐसा माहौल बनाना चाहते, तुमसे चिल्लाना हमको आता।
ये बताओ इनको जरा उठा के बाहर यहाँ से
कॉलेज प्रेसिडेंट रहा हूँ यहाँ पे, किसी ने आगे बिठा नहीं दिया ऐसा यहाँ पे।
ये क्या तरीका है आपका, क्या बोल रहे हैं आप?
है ना, ये जरा रूल बताओ, जरा पास में जाओ रे।
आप बोल क्या रहे हैं आपको मालूम है?
उठा के बाहर कर सकता हूँ आपको यहाँ।
मैं सांसद हूँ यहाँ, देवास की जनता की आवाज उठाने के लिए बैठा हुआ हूँ यहाँ पे।
सांसद है तो आप व्यक्ति सही सही हाँ, तरीका होता है,
देवास की जनता आज परेशान है,
ये बैठाई करने आए यहाँ पे।
उसका तरीका होता है, रूल्स बने हैं शायद, रूल्स बने हैं।
देवास की जनता की आवाज हूँ मैं। ये किसी भी
तुम इधर आओ।
जो व्यक्तिगत आस्था मुझसे रखता है इस जिले में, एक सांसद जनप्रतिनिधि है, उसने व्यक्तिगत रूप से मेरा अपमान किया है। इसका सबक सही समय पे इसको सिखाना है।
कोई अपमान नहीं किया है, उल्टा ये अपमान कर रहे हैं, ये अपमान कर रहे हैं और ये अठारह लाख मतदाताओं का अपमान कर रहे हैं।
मेरा आप सबसे हाथ जोड़कर प्रार्थना है। बस ठीक है, जाओ अब आप लोग, चलो चलो, हो गया तुम्हारा।
ये देवास शाहजहां
मैंने ये कहा कि विधायक जी जिस तरीके से तू तू तेरा तू करेगा, बार बार सांसद जी बार बार इस तरीके से भाषा बोल रहे थे, हाथ और उंगली दिखा रहे थे, वीडियो में आप लोगों के आ गया होगा।
सांसद आपने कहा अपमान किया।
तो मैंने मैंने कहा कि एक इस पद की गरिमा होती है। तो फिर उन्होंने जो वक्तव्य दिए उसको लेकर मैंने कहा कि ये ऐसी भाषा बोलना किसी पद के लिए नहीं होता है। आप इसकी अपेक्षा आपसे नहीं थी, आप जज की भूमिका से यहाँ आए हैं, पर मेरा मानना है कि ये जनता देख रही है और जनता हमारा सांसद कैसा हो, ये तो अधिकार है जनता का। हमारा हमारा सांसद कैसा हो वो जनता ने देखा कि हमारा सांसद ऐसा हो, तो मैं समझता हूँ हर जनता ने जिनने वोट दिया उनको भी दुख होगा। अच्छा। ये पार्टियों का मामला नहीं, ये पार्टी से ऊपर उठकर एक जनप्रतिनिधि के व्यवहार का मामला। और जनप्रतिनिधियों का एक परिवार होता है, वो पार्टी के नहीं होते हैं, वो समाज के होते हैं, वो जनता के होते हैं। ये पार्टी तब तक होती है जब तक चुनाव चलते हैं, चुनाव के बाद जनप्रतिनिधि जनता का। ये भावना सांसद महोदय में आनी चाहिए।
मैं जब जिला योजना समिति के बैठक में गया तो वहाँ पे मैंने देखा कि जो सिटिंग अरेंजमेंट था वो एज पर प्रोटोकॉल नहीं था।
तुम ठीक से लगी
वहाँ पे कुछ अनाधिकृत लोग भी बैठे हुए थे जो अपने आप को सज्जन वर्मा का प्रतिनिधि बता रहे थे, जबकि मंत्री स्वयं राज्यपाल का प्रतिनिधि होता है। ऐसी स्थिति में किसी भी मंत्री का कोई प्रतिनिधि नियुक्त नहीं किया जा सकता। ऐसे अधिकृत लोग वहाँ पर जिस सिटिंग अरेंजमेंट में बैठे हुए थे, वास्तव में वो सीट मेरी थी। मैंने जब उनसे निवेदन किया कि यदि आप चाहते हैं कि मैं मीटिंग में बैठूं तो मुझे सही उचित स्थान प्रदान किया जाए, क्योंकि यदि मैं किसी गलत सीट पर बैठता हूं तो ये देवास शाजापुर लोकसभा के उन सत्रह लाख मतदाताओं का अपमान होगा जिन्होंने मुझे चुनकर यहाँ पर भेजा है। मैंने जनहित के मुद्दों को उठाया। जिस प्रकार से अतिक्रमण की कार्रवाइयाँ चल रही हैं और भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ताओं के निर्माण कार्य को अतिक्रमण बताकर हटाया जा रहा है, उस मुद्दे को जैसे ही मैंने उठाया तो JITU PATWari जो यहाँ के प्रभारी मंत्री हैं वो भड़क गए। उनका ये कहना था कि आप यहाँ पर केवल विषय पे बात करें। मैंने बोला कि जो भी बाहर चल रहा है वो सब विषय है, आप प्रभारी मंत्री हैं, मेरी जिम्मेदारी है जनप्रतिनिधि होने के नाते कि मैं आपको इस मामले में अवगत कराऊं। इसी बात को लेकर उन्होंने कहा कि यदि आपके पास कोई ऐसा व्यक्ति हो जिसके विरुद्ध कार्रवाई नहीं हुई है तो आप उसकी शिकायत करें, मैं उस पर कार्रवाई करवाऊंगा। मैंने जैसे ही गंगा इंडस्ट्री नाम की एक इंडस्ट्री जिसकी लगातार मेरे पास शिकायत आ रही है, मैंने शिकायत किया कि गंगा इंडस्ट्री की जांच करवाई जाए, क्योंकि लगातार शिकायत आ रही है कि गंगा इंडस्ट्री ने अतिक्रमण किया हुआ है। इसी बात को लेकर सज्जन वर्मा जो कि कमलनाथ के दलाल हैं, उनका कोई प्रतिनिधि वहां पर बैठा हुआ था जिसका नाम मुझे याद नहीं है, वो भड़क गया और उन्होंने भड़कते हुए कहा कि आप गलत बात बोल रहे हैं और आप जांच करा लो और ये करा लो वो करा लो। मैंने कहा भाई मेरा नैतिक मेरा नैतिक जिम्मेदारी है कि मैं जनप्रतिनिधि हूँ, यदि कुछ भी गलत होता है तो उसके संबंध में मैं विधि अनुसार कार्रवाई करूँ, जिला प्रशासन का अवगत कराऊं। मैंने जिला प्रशासन को अवगत कराया है। इसी बात को लेकर मंत्री और वहाँ पर जो सज्जन वर्मा का अनाधिकृत प्रतिनिधि बैठा हुआ था, उनके बीच और मेरे बीच थोड़ी सी कहा सुनी हुई। बाद में एजेंडा अनुसार मीटिंग कंप्लीट हुई। जब मैं बाहर निकलने लगा तो उनके लोगों ने, जो CONGRESS के लोग हैं, उन्होंने पहले से ही प्लानिंग कर रखा था कि चूंकि मैंने गंगा इंडस्ट्री का नाम लिया, उसकी जांच कराने और अतिक्रमण हटाने की बात करी थी, तो उन्होंने मुझे काले झंडे दिखाना शुरू किए और जिंदाबाद मुर्दाबाद के नारे लगाने शुरू कर दिए।